वेल्कम टू सपनों का रहिसे हम अपने सभी दर्शकों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनों का रहिसे पे स्वागत करते हैं आज हम जिस मुद्दे पे चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर इगल यानि बाज, शहबाज, उकाब या शाहीन देखना अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर देखे कि उसके सामने इगल है या उसने इगल का मास खाया है तो इसका जो मतलब है वो मैं बता दूँ देखें रियल में इगल जो है या बहुत बुलंदी पर हवाओं में बहुत टॉप पर, बहुत हाइट पर ये रहता है और वहां से ये अपने शिकार पर जपटता है तो इसे हवाओं का फिजाओं का राजा भी कहा जाता है अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर देखे तो शाहिन, उकाब, इगल यानि बाज वगेरा को सपने में देखना जो है वो किसी ऐसे जालम वेक्ती को देखना है जो के आप से सीनियर हो आप पर अपना ओर्डर चलाता हो जैसे स्टूरेंट के लिए उसके टीचर या उसके सीनियर स्टूरेंट्स जॉब करने वाले के लिए उसके सीनियर कोलीग या उसके ओफिसर्स और अगर कोई बिजनसमेन है तो उसके सीनियर बिजनसमेन या उसके फैमिली में सीनियर्स जैसे माता पिता, अंकल, दादा दादी, नाना नानी वगएरा अगर कोई वेक्तिस अपने के अंदर ये देखता है कि उसने एगल को कुछ दिया है तो उसका मतलब किसी जालम वेक्ति को कुछ देना है और अगर उसने एगल से कुछ लिया है तो फिर वो किसी जालम वेक्ति से कुछ लेना है और अगर कोई वेक्तिस अपने में देखता है कि उसने एगल का मास्क खाया है तो इसका मतलब है कि वो किसी ऐसे ही जालम वेक्ति से माली तोर पर यानि रूपया पैसा जो है वो कुछ प्रॉफिट में मिलेगा यानि अगर स्टूडेंट है तो अपने सीनियर टीचर से या अपने सीनियर कोलीक स्टूडेंट से और इसी तरह अगर कोई जॉब करता है तो फिर अपने सीनियर से और अगर कोई बिजनसमेन है तो अपनी फैमली से या किसी सीनियर बिजनसमेन से उसे माली तोर पर कोई प्रॉफिट प्रॉप्ट होगी मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने अनुमती चाहेंगे फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ